जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे Income Tax Recruitment 2024 के बारे में। इनकम टैक्स ऑफिस या फिर डिपार्टमेंट में सीधी भर्ती निकली हुई है। इसके अलावा यहाँ पे जो ये वैकेंसी है तीन हज़ार पाँच सौ उनसाठ पदों पे निकली हुई है, यानी कि एक तरीके से ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकेंगे। ध्यान रखना, जिन लोगों का यहाँ पे फाइनल ईयर चल रहा है ग्रेजुएशन में, वो लोग भी यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा वैकेंसीज की अगर मैं बात करूँ, income tax officer, income tax assistant और एमटीएस के पदों पे, साथ ही साथ स्टेनो के पदों पे ये वैकेंसीज निकली हुई है। टेंथ ट्वेल्थ भी कर रखा है अगर आपने तो भी आप आवेदन कर सकते हो एमटीएस के लिए। इसके अलावा लास्ट डेट जो रखी गई है 28 मार्च 2024 से रखी गई है। इससे पहले अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, कंप्लीट देखना कैसे आप आवेदन कर सकते हो, क्या इसकी लास्ट ईयर कट ऑफ गई थी, कितने नंबर लाने पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है, साथ ही साथ क्या इसकी पूरी डिटेल्स रहेगी, पोस्टिंग क्या रहेगी, कहाँ नियर बाई अप्लाई करने से कहाँ ज्वाइनिंग हो सकती है, वो सब कुछ डिटेल डिस्कशन करेंगे। शुरू से लेके एंड तक आप बने रहिए। जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे डिटेल में अभी यहाँ पे Income Tax Recruitment 2024 के बारे में। तीन हज़ार पाँच सौ उनसाठ पदों पे ये ग्रेजुएट अगर आपने कर रखी है या टेंथ क्लास पास या ट्वेल्थ क्लास पास भी हो तो आपके लिए बहुत ही सुनहरा अच्छा मौका यहाँ पे निकल के आया है। देख लीजिए इनकम टैक्स भर्ती 2024 में जो डिटेल्स है वो मैं आपको एक बार पढ़ के सुना देता हूँ। इस नोटिफिकेशन के द्वारा यहाँ पे इनकम टैक्स में ये आप देख सकते हो इंस्पेक्टर के पदों पे, यहाँ पे सबसे पहले मैं बता दूँ हूँ, इंस्पेक्टर इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के पदों पे 402 वैकेंसीज ही वैकेंट है। ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है, ये आप ध्यान रखना। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के पदों पे अगर आप आवेदन कर रहे हो तो। इसके अलावा टैक्स असिस्टेंट के 1026 पद है। एमटीएस जिसको कि मल्टीटास्किंग स्टाफ भी कहा जाता है, इसके 2131 पद वैकेंट है। टोटल मिला के तैंतीस सौ चौंतीस सौ के करीब ये वैकेंसीज होती है। ध्यान रखना, अभी मैं आपको बता दूं यहाँ पे इस वैकेंसी में जो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर है, ग्रेजुएशन यहाँ पे इसमें मांगी गई है। फिलहाल अगर आपके पास में ग्रेजुएशन है, कंप्लीट कर चुके हो या अपीयरिंग हो, यानी कि फाइनल ईयर जिनका चल रहा है, चाहे वो थर्ड ईयर हो या फोर्थ ईयर हो, फाइनल जिनका चल रहा है, रिजल्ट नहीं आया है अभी तक, वो लोग भी यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकते हैं और तीनों ही पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। प्रेफरेंस आपको डालनी है, एग्जामिनेशन जो है वो अलग-अलग होगा, ये आप ध्यान रखना तीनों ही पोस्ट के लिए, क्योंकि लेवल तीनों ही पोस्ट का अलग-अलग है। इसके अलावा यहाँ पे नीचे भी दे रखा है, जैसे कि इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की जो पोस्ट है उसके लिए ग्रेजुएशन मांगा गया है। टैक्स असिस्टेंट वाली पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन प्लस टाइपिंग क्यों लिखा गया है, क्योंकि यहाँ पे टैक्स असिस्टेंट की पोस्ट के लिए आपको टाइपिंग स्पीड आनी चाहिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही यहाँ पे इसमें आपको आनी चाहिए। जो भी साठ वर्ड पे जो भी आपकी मतलब टाइपिंग, वो मैं पूरा डिटेल नोटिफिकेशन बता दूंगा उसमें क्या स्पीड मांगी गई है उस हिसाब से। इसके अलावा एमटीएस में टेंथ क्लास पास मांगा गया है, ये आप ध्यान रखना। तीनों ही डिटेल्स मैंने आपको बता दी है।
और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ अभी करंट में क्या सैलरी पैकेज चल रहा है इनका, तो यहाँ पे इनकम टैक्स वालों को पैंतालीस चौवालीस हज़ार के करीब वैकेंसीज में, मतलब सॉरी यहाँ पे पैंतालीस चौवालीस हज़ार के करीब सैलरी मिल जाती है इस वैकेंसीज के अंतर्गत, क्योंकि 2024 में यहाँ पे सैलरी जो है आपकी रिन्यू हो चुकी है, एक तरीके से स्केल बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा टैक्स असिस्टेंट के लिए पच्चीस हज़ार के करीब, एमटीएस के लिए उन्नीस हज़ार के करीब यहाँ पे सैलरी आपको दी जाती है पहले महीने की। इसके अलावा स्टेनोग्राफर वाली वैकेंसी भी इसमें ऐड की जाएगी, जिसके सैलरी मैं आपको मेंशन कर देता हूँ बीस हज़ार के करीब रहेगी इसकी सैलरी वर्तमान में। ध्यान रखना ये वैकेंसीज ऑल ओवर इंडिया 18 से 40 साल के अगर आप हो तो आवेदन कर सकते हो। यहाँ पे शुल्क के हिसाब से मैं बता देता हूँ, डेट्स में बता देता हूँ। यहाँ पे डेट्स ध्यान रखना दो तीन दो हज़ार चौबीस से लेके अट्ठाईस तीन दो हज़ार चौबीस तक ये आपकी डेट्स यहाँ पे रहेगी। इसके अलावा फर्दर जो भी डिटेल्स है वो नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो, पूरी डिटेल्स आपको वहाँ पे भी मिल जाएगी। धन्यवाद।